हेलो दोस्तों आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूटीब चैनल पर तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं मैंने लिया है हल्दी तेकि हल्दी में औसदी गुण होते हैं इसमें एंटी सेप्टिक और एंटी इंफ्लमेंटी प्रॉपर्टीज होती हैं जो इसकिन से गंदगी को पहा निकाल कर एक स्वरच्छत चक्र बना देती हैं और हमारे चैरे पर होने वाले पिंपल्स दाग दब्बे मुहासे उनको खतम करती है हल्दी का इस्तिमाल चैरे की खूबसूरती बढ़ाने के लिए कई सारे सालों से होता रहा है साधी से पहले दूला और द आज बले ही मार्केट में ऐसे उत्पादों की भरमार हो है जिनका हल्दी पे खासतोर से उप्योग किया जाता है लेकिन हल्दी के इन घरिल नुसकों की बात की जाए तो उसमें आपको देखेंगे कि हल्दी का प्रयोग आपको बहुत कम ही लोग बताएंगे आज की वीडि तो चैरे के दाग दब्बे अठाने के लिए हमें चुठकी बर हल्दी लेनी है हल्दी की मातर जादा नहीं लेनी है ताकि फिर पिर हमें हमारा चैरा पे पीला जाता लगया दूसरा जो इनग्रेटियंट हमें लेना है वो है नीवू नीवू में ब्लीचिंग को और हमारी इसकिन से दाग दब्बे पिंपल्स और मौसे के निसानों को रिमूब करेगा क्योंकि नीवू में ब्लीचिंग प्रोपटीज होती है और नीवू में बिटैमिन सी और ना जाने कितने सारे डेव सारे इतने ओशिदी गुण होते हैं जो हमारे इसकिन को अंदर त जाके साफ करता है अब देखिए जो हमारा ये पेश्ट बन के तैयार हुआ है इसको एपलाई करने का करीका यह है कि आप कॉटन की हेल्प से या फिर उंगलियों की हेल्प से अपने चेहरे पर मसाज करने है जब आप अपने चेहरे पर दो से तीन दिन तक इस नुस्कियों को अपनाएंगे तो आपको इसका रिजल्ट अपने हापी देखने को मिल जाएगा और आपके चेहरे पर से दाग दब्बे इंपल्स और मासों के निसान साफ हो जाएंगे अगर आपकी इसकिन ऑईली है तो वह भी समझ से समाप्त हो जाएगी क्योंकि हमने इसमें नीवू नीवू में सिट्रिक ऐसे डोता है जो हमारे इसकिन को अंदर तक जाकर साफ करता है तो देखे दोस्तों आपको यह वीडियो कैसे लागा अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक सेयर कर दीजे, अपने फ्रेंड्स और दोस्तों के पास ता कि वो भी इस नुश्के को जान सके और भी बैतरी नुश्के आपके लिए ले कर आता रहूँआ तो चलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद